और भाई क्या हालचाल है दोस्तों, वैसे तो मैं कोई एडिटर नहीं हूँ, बट आप लोगों की डिमांड पर आज आपको बताता हूँ कि टी शर्ट के ऊपर कुछ इस तरीके से आप अपने प्रोफाइल को कैसे एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर जो है मैंने एडिट कर रखा है अपनी प्रोफाइल के ऊपर दो पिक अभी रिसेंटली अपलोड किए हैं, और जहाँ पर मैंने आपको बताया है कि कैसे आप लोग जो है टी शर्ट के ऊपर कुछ इस तरीके से अपने प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं। इसका पूरा ट्यूटोरियल जो है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सो आप भी जो है कुछ इस तरीके से टी शर्ट के ऊपर अपने प्रोफाइल को ऐड करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है। वीडियो को आखिर तक देखो, साथ ही में चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ताकि मेरी जब भी न्यू वीडियो आए तो आपको जो है सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आइए यहाँ पर ट्यूटोरियल को स्टार्ट करते हैं। गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल जो है आपको कुछ इस तरीके से टी शर्ट के ऊपर प्रोफाइल को एडिट करना है तो आपको कुछ मटेरियल चाहिए होगा, कुछ यहाँ पर जो है रिक्वायरमेंट होगी। जैसे कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पर आपको PicsArt एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर डाल दूंगा। देन उसके बाद आपको जो है दो यहाँ पर टी शर्ट चाहिए, ठीक है। फर्स्ट वाला रहेगा येलो या फिर वाइट, जो आप आपको अच्छा लगता है आप उसके ऊपर एडिट कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर दिया हूँ, तो वहीं से आप जो है डाउनलोड कर लेना जो आपको अच्छा लगता है, येलो या फिर वाइट, ठीक है। देन उसके बाद जो है थर्ड आता है कि आपको जो है अपने प्रोफाइल का कुछ इस तरीके से एक स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर लेना होगा, ठीक है। देन उसके बाद अब आपका जो एडिटिंग है वो यहाँ पर फाइनली स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर जो है PicsArt एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। देन PicsArt एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद जो है आपसे कुछ रिक्वायरमेंट परमिशन मांगेगा तो अलाउ कर देना। देन यहाँ पर प्लस वाले आइकन के ऊपर टच कर लो, देन एडिट अ फोटो के ऊपर टच कर लो। उसके बाद यहाँ पर जो मैंने आपको टी शर्ट दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसको कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर लीजिए, तो ये जो है कुछ इस तरीके से आ जाएगा। देन उसके बाद आपको हल्का हल्का यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है, तो यहाँ पर ऐड अ फोटो के ऊपर आपको टच कर लेना है। देन यहाँ पर जो आपने स्क्रीनशॉट को कैप्चर किया है अपने प्रोफाइल का, उसको यहाँ पर ऐड कर दीजिए, ठीक है। देन ये जो है कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाता है, तो इसको जो है थोड़ा यहाँ पर आपको क्रॉप कर लेना है कुछ इस तरीके से, देन एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर मैं इतना क्रॉप कर लेता हूँ। देन इसको जो है टी शर्ट के ऊपर कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर लीजिए। वैसे जो है बाहर नहीं जाना चाहिए, टी शर्ट के अंदर ही रहना चाहिए। देन फिर से यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्क्रॉल कर लीजिए साइड की ओर, तो यहाँ पर आपको एक ब्लेंड का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। इसके ऊपर टच कर दीजिए। देन यहाँ पर जो है आपको मल्टीप्लाई का जो आपको ये ऑप्शन मिलता है, इसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो फाइनली जो है आपके टी शर्ट के ऊपर जो आपका प्रोफाइल था वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है एडजस्ट हो जाता है। इसको आप छोटा बड़ा करके अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना, ठीक है। यहाँ पर डन कर दीजिए। तो फाइनली आपका जो है यहाँ पर टी शर्ट के ऊपर आपका प्रोफाइल यहाँ पर कुछ बेहतरीन लुक के अंदर एडिट हो जाता है। देन फाइनली गाइज आपका काम यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। इसको जो है सिंपली अपने मोबाइल की गैलरी के अंदर सेव कर लो। कुछ ऐड आए तो यार कट कर देना, बिकॉज ये तो जो है दिमागी खराब कर लेता है, ठीक है। सिंपल इसको सेव कर दो, सेव टू गैलरी कर दो, देन डन, ओके आपका काम हो चुका है। आप इस तरीके से जो है येलो या फिर वाइट कलर के अंदर अपने प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं, अपने इंस्टाग्राम के ऊपर शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ गाइज ट्यूटोरियल आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी वीडियो से रिलेटेड दिक्कत है तो मुझे नीचे comment पर बता देना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। और इंस्टाग्राम के ऊपर मुझे आपने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, इस मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर दिया हूँ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए thank you so much guys. Madhuvan tech YouTube channel से मैं आपका दोस्त आपके सपनों को सपोर्ट करता हूँ।